हेलो दोस्तों, Let's Crack it में आपका स्वागत है। और एग्रीकल्चर एंड एलाइड सेक्टर के जनवरी 2022 के करंट अफेयर्स हम लोग यहाँ पर देखेंगे। जनवरी 2022 में 28 जनवरी तक के करंट अफेयर्स ये कंपाइल किए गए हैं, क्योंकि ये वीडियो मुझे जल्दी अपलोड करनी थी। I B P S A F O का शायद मेंस पेपर यहाँ पर आ रहा है 30 तारीख में, ओके, तो उन बच्चों के लिए ये थोड़ा सा हेल्पफुल हो सकता है। हालाँकि इतना एक महीने पहले का शायद छोड़ देते हैं, ओके, एक महीने से तो कम से कम उससे पिछला ही पूछेंगे, ओके, बट, अ, जो मुद्दे हैं वो तो एवरग्रीन रहते हैं, ठीक है। जैसे एफ सी आई में कमियां हैं, डिजिटल, अ, एग्रीकल्चर को बढ़ावा देना है, ये सब मुद्दे सेम रहते हैं, ओके, तो ये सब भी यहाँ पर क्लियर हो जाएंगे। तो जितने भी मल्टी लीनियर क्वेश्चन पूछे जाते हैं या फिर, अ, सीधे-सीधे आपका वन लाइनर क्वेश्चन है, वो सब सोल्व हो सकते हैं। जनवरी 2022 के करंट अफेयर्स हम यहाँ पर देखेंगे एग्रीकल्चर अलाइड एक्टिविटीज़ के। इसकी एनोटेड PDF आपको टेलीग्राम चैनल पर मिल जाएगी, इसकी क्लीन PDF भी आपको टेलीग्राम चैनल पर मिल जाएगी, जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया गया है, वहाँ से आप उसको डाउनलोड कर सकते हैं। तो चलिए फिर न्यूज़ की तरफ चलते हैं, ज़्यादा टाइम नहीं लगाते। लाइक शेयर और सब्सक्राइब भी आप यहाँ पर ठोक देना। पहली न्यूज़ आप लोगों के सामने आती है, नीति आयोग ने यहाँ पर ऑर्गेनाइज़ की है एक national level workshop bamboo development पर। देखिए बैम्बू अब फॉरेस्ट नहीं रहा, इसको फॉरेस्ट की डेफिनेशन से हटा दिया गया था। तो बैम्बू के डेवलपमेंट के ऊपर उसका किस तरीके से प्लांटेशन होना चाहिए, प्रोडक्शन होना चाहिए, प्रोसेसिंग होनी चाहिए, स्टैंडर्डाइजेशन होना चाहिए, यूटिलाइजेशन होना चाहिए, इसको कहते हैं बैम्बू वैल्यू चेन, ओके। तो बैम्बू वैल्यू चेन का मैनेजमेंट किस तरीके से हो, उसमें पार्टिसिपेंट्स को किस तरीके से बढ़ावा दिया जाए, इस सब के ऊपर नीति आयोग ने वर्कशॉप यहाँ पर आयोजित की है। बैम्बू एक ग्रास है, फास्ट ग्रो होती है, कार्बन का सिक्वेस्ट्रेशन भी ज़्यादा करती है, टिपिकली वुडी होती है, tropical, sub tropical, mild temperate zones में आपको इसका डिस्ट्रीब्यूशन मिल जाएगा। इंडिया चाइना के बाद दूसरे नंबर पर आता है बैम्बू की डाइवर्सिटी में, याद रखिएगा, ठीक है। तो ये सारे पॉइंट्स यहाँ से निकल करके आते हैं। नीति आयोग ने इसको ऑर्गेनाइज यहाँ पर किया है। उसके बाद दूसरी खबर आती है, गवर्नमेंट ने अपॉइंट किया विजय पॉल शर्मा जी को as the chairman of C A C P. C A C P वही बॉडी है जो कि एम एस पी को डिफाइन करती है। एम एस पी अलग-अलग जो कमोडिटीज़ हैं उनके लिए एम एस पी को, अ, जो डिफाइन करना है वो इसी का ही काम है। तो इनको यहाँ पर, अ, आप देख सकते हो इमेज के अंदर, इनका नाम है विजय पॉल शर्मा, इनको चेयरमैन यहाँ पर बना दिया गया है। और after he resigned in May 2021, मई 2021 में इनका <coughs> सॉरी 5 साल की टर्म यहाँ पर ख़त्म हो गई थी और उसके बाद इनकी जो टर्म है यहाँ पर आप देख सकते हैं कि एक्सटेंड की गई, ओके। तो Vijay Paul Sharma also serve as a professor in agriculture department in the Indian Institute of Management Ahmedabad Gujarat. ये इनकी पर्सनल लाइफ के बारे में भी बताया गया है कि ये यहाँ पर भी आपके प्रोफेसर रहे हैं। इसके अलावा जो आपका सी ए सी पी है यानी कि commission for agriculture cost and prices, इसके बारे में अगर हम बात करें ये 1965 में यहाँ पर एस्टेब्लिश किया गया था। ये एपेक्स बॉडी है जो कि ministry of agriculture and farmer welfare के अंदर में वर्क करती है और सी ए सी पी रिकमेंड करती है एम एस पी को cabinet committee of economic affairs की सिफारिशों पर टू इंसेंटिवाइज कल्टीवेटर्स। तो ये जो एम एस पी वाला काम है ये आपका इनके द्वारा ही रिकमेंड किया जाता है, ओके। तो ये सब पूछा भी जा चुका है और आगे भी पूछा जाता रहेगा, सेम चीज़ें हैं।
Ministry of food processing and industries की अगर हम बात करें, उन्होंने लॉन्च किया है, उन्होंने लॉन्च किए six food products of O D यानी one district one product brand के अंदर छः नए फूड प्रोडक्ट्स को यहाँ पर लॉन्च किया गया है। Ministry of food processing and industries की ये एक स्कीम है जिसका नाम है PM formalisation of micro food processing scheme और इसका एक पार्ट है वन डिस्ट्रिक्ट वन प्रोडक्ट योजना। इस योजना के अंदर छः नए फूड प्रोडक्ट को यहाँ पर इंक्लूड किया गया है। अब यहाँ पर कुछ नाम भी लिखे गए हैं, like ministry of food processing industries के जो यूनियन मिनिस्टर हैं उनका नाम दिया गया है Shri Pashupati Kumar Paras, okay, minister of state भी दिए गए हैं, ओके, नाफाड नाफेड भी इनके साथ में यहाँ पर मिलकर के लॉन्च किया। छः फूड प्रोडक्ट लॉन्च किए गए हैं वन डिस्ट्रिक्ट वन प्रोडक्ट योजना के अंदर और ये सब जो हुआ है वो P M F M E scheme के अंदर में हुआ है। दो छः प्रोडक्ट कौन से हैं वो आपको याद होने चाहिए, इनमें से तीन या चार दे करके आपसे पूछ लेगा कि कौन से नहीं हैं। ओके, अमृत पहल है, कोरी गोल्ड है, कश्मीरी मंत्र है, मधु मंत्र है, ओके, सोमदाना है और wholesale wheat cookies of Delhi bakes है। ठीक है, ये आपको ये याद रखने हैं कि इस तरीके के छः प्रोडक्ट आपको देखने के लिए मिल जाएंगे। They were launch in the presence of union minister, ये ये सब आपसे नहीं पूछा जाएगा। ओके, जस्ट आपको ये पता होना चाहिए static पार्ट में कि आ, कौन है union minister of food processing industries के, बाकी किसकी प्रेजेंस में यहाँ पर लॉन्च हुआ नॉट इंपॉर्टेंट. ओके, आप देख सकते हैं कि PM formalisation of micro food processing enterprise scheme के बारे में पहले भी आपको बता चुका हूँ। इसके ये सारे के सारे आपको फीचर्स देखने के लिए मिल जाएंगे। इसके अंदर training, research, self help groups को बढ़ावा देना और इंफ्रास्ट्रक्चर बूस्ट करना, okay, capacity building programmes, research को बढ़ावा देना, ये सब चीज़ें इसके अंदर में आ जाती हैं। अगर हम बात करें P M F M E की, हिंदी में इसका आप यहाँ पर फुल फॉर्म देख सकते हैं। खाद्य प्रसंस्करण की यहाँ पर बात हो रही है, यानी फूड प्रोसेसिंग की बात हो रही है। इसमें आत्मनिर्भरता को बढ़ावा देने के लिए क्या-क्या किया गया है, तो सूक्ष्म उद्योगों को अगर हम बात करें जो माइक्रो इंडस्ट्रीज़ हैं उनको दस हज़ार करोड़ रुपए की फंडिंग यहाँ पर बीस जून दो हज़ार बीस से उसका शुभारंभ किया गया। और साथ ही साथ अगर हम देखें तो रोज़गार में खाद्य प्रसंस्करण क्षेत्र में सूक्ष्म उद्योगों का लगभग चौहत्तर परसेंट योगदान है। इस तरीके से हम आत्मनिर्भरता को यहाँ पर बढ़ावा दे रहे हैं। एक जिला एक उत्पाद योजना की अगर हम बात करें, देश भर में ओ डी ओ पी के रूप में चुने गए उत्पादों के प्रकार आप देख सकते हैं। अलग-अलग क्षेत्र से अलग-अलग डिस्ट्रिक्ट में अलग-अलग उत्पाद चुनने के लिए मिल रहे हैं। लाइक आप देखो कि बेकरी और मिष्ठान के उत्पाद चुने जा सकते हैं, डेयरी उत्पाद हो सकते हैं, बसा तिलहन हो सकते हैं, मछली और समुद्री उत्पाद हो सकते हैं, फल सब्जियां, खाद्य प्रसंस्करण भी इसके अंदर लॉन्च किया गया है। ओके, और मांस आपका पोल्ट्री प्रसंस्करण मिल जाएगा, बन जो हैं उनकी माइक्रो फूड प्रोडक्ट भी मिल जाएंगे आपको, लाइक हनी हनी वगैरह। ओके, अगर ऐसा कुछ भी है किसी भी डिस्ट्रिक्ट में उगता है तो उनको वन डिस्ट्रिक्ट वन प्रोडक्ट के अंदर में लॉन्च किया जाता है। इस तरीके से आत्मनिर्भरता को बढ़ावा दिया जा रहा है। I C A R, I C A R के अंदर ऑर्गेनाइजेशन है जिसका नाम है C R I J A F, यानी कि central research institute for jute and allied fibres. इन्होंने डेवलप किया है अपने ही नाम से C R I J A F advice नाम का एंड्रॉयड मोबाइल ऐप, और इससे जो जूट एंड एलाइड फाइबर्स के ग्रोअर्स हैं उनको यहाँ पर जो है वो जूट और उससे रिलेटेड फाइबर्स के बारे में जानकारी प्राप्त होगी। सारी इन्फॉर्मेशन इस ऐप के अंदर से आपको प्रोवाइड की जाएगी। अच्छा, ये जो इंस्टीट्यूट है C R I J A F, इसका हेडक्वार्टर आपको याद रखना है, बैरकपुर बेस्ड है और इन्होंने ऐप लॉन्च किया, ऐप का नाम याद रखना है, एडवाइस नाम का ये ऐप है, ठीक है। तो इसके नाम के आगे एडवाइस लगा हुआ है और फुल्ली डायनामिक है, agro advisory jute allied fibre crop से रिलेटेड यहाँ पर दी जाएगी आपको। ऐप पर हर फोर्टनाइटली यानी लगभग पंद्रह दिनों में ऐप को अपडेट किया जाएगा। यूज़र फ्रेंडली ऐप है, फ्रीली अवेलेबल है, गूगल प्ले स्टोर से डाउनलोड किया जा सकता है, तीन भाषाओं में अवेलेबल है, इंग्लिश, हिंदी और बंगाली। और ऐप जो है वो सारी इन्फॉर्मेशन आपको प्रोवाइड करता है जूट और उससे रिलेटेड फाइबर्स के ज़रिए। ये उसका लोगो है, ये आपका इंस्टीट्यूट है, ठीक है। ये सारी खबर आपको यहाँ से याद रखनी थी। रबर बोर्ड आपका है, उसने यहाँ पर प्लान किया है कि हम एक ओपन करेंगे एडवांस एनालिसिस लैब। ओके, तो एडवांस एनालिसिस लैब तो जो रबर से बने हुए प्रोडक्ट हैं उनके ऊपर रिसर्च के लिए एडवांस एनालिसिस लैब यहाँ पर लॉन्च करने की बात है। और ये सब इसलिए है क्योंकि जब हम रबड़ को एक्सपोर्ट करते हैं तो दूसरी जो कंट्रीज़ हैं वो किसी तरीके के नॉन टैरिफ बैरियर्स लगा करके हमारे प्रोडक्ट को रिजेक्ट ना कर दें, उससे पहले ही इंडिया में जाँच कर ली जाए। तो ईयू रेगुलेशन से कंप्लाई करने के लिए ये यहाँ पर लॉन्च किया गया है। ओके, तो ये नई फैसिलिटी ओपन की जाएगी और ये बेसिकली आप देखो कंडक्ट करेगी independent third party testing of rubber product. Government ने तो कर ली आपकी, ओके, और जो आपका बेचने वाला है सेलर है उसने भी यहाँ पर कर ली, लेकिन जो आपकी क्रेडिबिलिटी है वो आपकी थर्ड पार्टी से यहाँ पर लॉन्च की जाएगी, थर्ड पार्टी का काम यहाँ पर करेगी। ओके, तो यहाँ पर तो हो सकता है कि किसी तरीके की पैसा वगैरह चला हो, ठीक है, करप्शन वगैरह हुआ हो, तो थर्ड पार्टी इस चीज़ को पूरी तरीके से लो काम में रखेगी, ठीक है, मतलब निगाह रखेगी इस चीज़ पर। तो ये सब जो है रीच कंप्लायंस के लिए यहाँ पर किया जा रहा है। रीच कंप्लायंस यूरोपियन यूनियन की एक रेगुलेशन स्टैंडर्ड्स हैं जिसके अंदर आप देखो कि ये रजिस्ट्रेशन को, इवेल्युएशन को, ऑथराइजेशन को, रेस्ट्रिक्शन को, केमिकल सब्सटेंस के, उनको रेगुलेट करना है। तो रीच कंप्लायंस कौन सी कंट्री का यहाँ पर रेगुलेशन है, तो यूरोपियन यूनियन का रेगुलेशन है और इसके ज़रिए ये आने वाले सभी प्रोडक्ट का रजिस्ट्रेशन, इवेल्युएशन, ऑथराइजेशन और उसमें केमिकल सब्सटेंस तो नहीं है, उस चीज़ को चेक यहाँ पर करते हैं, ठीक है। तो हमारे प्रोडक्ट बाहर जा कर के रुके ना, वापस ना भेज दिए जाएँ, उन सभी के लिए ये सब काम यहाँ पर किया गया है। तो ये आपको याद रखना है। उसके बाद ई वडगाई नाम का ऐप यहाँ पर लॉन्च किया गया है। तमिलनाडु के चीफ मिनिस्टर एम के स्टालिन ने ई वडगाई ऐप को यहाँ पर लॉन्च किया और ये एक स्मार्टफोन ऐप है। आपको ये याद रखना है कि तमिलनाडु की सरकार ने इसको यहाँ पर लॉन्च किया है। और अगर किसी भी किसान को एग्री मशीनरी चाहिए तो इस मोबाइल पर जाकर के रजिस्टर कर सकते हैं। आपके घर पे एग्री मशीनरी और अलग-अलग तरीके के जो इक्विपमेंट्स हैं वो पहुँचा दिए जाएंगे। रेंट पर एक तरीके से ये ऐप जो है वो वर्क करेगा।
ओके, आपने इस पर ऑर्डर कर दिया कि हमें हैप्पी सीडर नाम की मशीन चाहिए, आपके घर पर पहुंच जाएगी और आपको उसके लिए जो रेंट है कि कितने समय के लिए आप इसको रख रहे हो वो आपको यहाँ पर देना है और आपका जो खेत है उसको बेसिकली जो भी काम होगा वो यहाँ पर कर दिया जाएगा। तो ये इस तरीके से मिलेगा, गवर्नमेंट इस पर सब्सिडी भी देगी, सस्ते में आपको मशीन प्रोवाइड कराने का काम होगा। तो ये डिजिटल इंडिया मैकेनाइजेशन को यहाँ पर बढ़ावा दे दिया जा रहा है, उस चीज़ से आपको फ़ायदा मिलेगा। ओके, असम ने एमओयू साइन किया है एनडीडीबी के साथ, डेयरी डेवलपमेंट करेंगे। ओके, तो ये जॉइंट वेंचर इन्होंने सेटअप किया है 2000 करोड़ रुपए का। एम है 10 लाख लीटर ऑफ मिल्क छः नए मिल्क प्रोसेसिंग यूनिट्स के जरिए अगले सात साल में हम प्रोसेस करेंगे। ओके, तो ये सब कुछ छोटे छोटे टारगेट हैं, इतना ज़्यादा डिटेल में यहाँ पर नहीं जाया जाता, बट ये आप ज़रूर से ध्यान में रखें कि असम ने एनडीडीबी के साथ ये एमओयू साइन किया है फरवरी जनवरी 2022 में। ओके, <clears throat> ये चीज़ है। इसके अलावा असम जो है वो पंद्रह हज़ार high milk yield Gir cow of Gujarat उनको भी इंडक्ट करेगा अपनी राज्य के अंदर, ताकि एम्प्लॉयमेंट अपॉर्चुनिटीज़ भी बढ़ाई जा सकें और जो डेयरी रिटर्न्स है वो भी ज़्यादा से ज़्यादा देखने के लिए मिल सकें। ये सब काम यहाँ पर होंगे। छः डेयरी प्रोसेसिंग फैसिलिटीज़ भी सेटअप की जाएंगी असम के अंदर और where milk from more than इकतालीस सौ डेयरीज कोऑपरेटिव सोसाइटीज़ उनको यहाँ पर प्रोसेस किया जाएगा। तो ये डेयरी डेवलपमेंट के अंदर डेयरी प्रोसेसिंग यूनिट से, से बेसिकली रिलेट जो एमओयू यहाँ पर साइन किया गया है। Two cattle feed organic manure manufacturing units भी लगाई जाएंगी, जिससे कि high yield cattle breed, artificial insemination ये सब कुछ यहाँ पर किया जा सके। ओके, तो बेसिक आइडिया सफिशिएंट कि असम ने एमओयू साइन किया, उसके अंदर क्या किया होगा, वही किया होगा जो एक डेयरी सेक्टर को बढ़ावा देने के लिए यूज़ में लिया जा सकता है। उसके बाद नीली क्रांति की अगर हम बात करें तो ये दो इमेजेस रिलीज़ की गई गवर्नमेंट के द्वारा माई गवर्नमेंट पोर्टल पर, और आपको पता चलेगा कि मत्स्य संपदा योजना जो कि 2024-25 तक ब्लू रेवोल्यूशन लाने के लिए यहाँ पर लाई गई थी, नीली क्रांति इसको कहते हैं, ठीक है। तो जो मत्स्य उत्पादन है उसको यहाँ पर बढ़ाने के लिए मत्स्य उत्पादन को 22 मिलियन मीट्रिक टन उत्पादन यहाँ पर आपको देखना है कि करना है, ठीक है। तो इतना उत्पादन हमें यहाँ पर करना है। 2018-19 में कुल 13 मिलियन मीट्रिक टन था, हमें बढ़ा करके 22 मिलियन मीट्रिक टन करना है 2024 तक। ये मत्स्य संपदा योजना का एक लक्ष्य है। तो ये सब न्यूज़ जो हैं ये एग्रीकल्चर और एलाइड एक्टिविटीज़ से रिलेटेड है। एलाइड एक्टिविटीज़ जो पार्ट है वो इसी का ही हिस्सा यहाँ पर बन जाता है। कृषि का जीवीए में 9% योगदान आपको इसी जो मत्स्य आपका सेक्टर है इसका देखने के लिए मिल जाएगा। निर्यात से भी हमें बहुत कुछ पैसा यहाँ पर मिलता है और 15 लाख से अधिक रोजगार के सृजन भी यहाँ पर होते हैं। मत्स्य पालन में अब तक का सबसे ज़्यादा निवेश देखने के लिए मिला है। पाँच साल की अवधि में लगभग बीस हज़ार करोड़ रुपए का निवेश किया जाएगा। ओके, तो दो हज़ार जो, जो चौबीस पच्चीस है तब तक इतना निवेश किया जाएगा। ओके।
इसके अलावा ई गोपाल ऐप भी लॉन्च किया गया था। ये पिछले साल की खबरें हैं, ये सब करा दी गई हैं अलग अलग मैगजीन्स में बहुत बार कराई हैं, एग्रीकल्चर के Current Affairs में भी ये चीज़ें कराई जा चुकी हैं। ये ऐप लगभग आज से एक साल पहले लॉन्च किया गया था, शायद सितंबर 2020 में, जहाँ तक मुझे याद है, ठीक है। तो ये चीज़ आपको पता होनी चाहिए। <clears throat> इसके अलावा आप देख सकते हो कि मछली पालकों की मदद के लिए आप देखो हैचरी है, फीडिंग मशीन है, क्वालिटी टेस्टिंग लैब्स हैं, उनको भी विकसित किया जा रहा है। इसके अलावा पहली बार किसान क्रेडिट कार्ड की सुविधा भी मत्स्य पालकों को दी जा रही है ताकि वो यहाँ से लोन ले सकें अपने फिशरी सेक्टर के लिए। मछुआरों की आय को दुगनी करने का भी लक्ष्य है और फसलों के नुकसान को जो कि 25% होता था वो अब 10% ही नुकसान हो रहा है, यानी कि हमने फार्मर्स की इनकम को यहाँ पर बढ़ाया है। मत्स्य संपदा योजना के अंदर अगर हम देखें लगभग 34 राज्य और केंद्र शासित प्रदेश अब तक जुड़ चुके हैं। लगभग 16 लाख मछली पालक जो हैं वो इससे ऐड हो चुके हैं, इससे लाभान्वित हो रहे हैं और ये चीज़ें आपको यहाँ पर याद में रखनी है। कोई भी पॉइंट उठा के आपसे पूछा जा सकता है। एमपी की कैबिनेट ने यहाँ पर अप्रूव की है मुख्यमंत्री कृषक उपार्जन सहायता योजना, तो to help government procurement agencies. तो गवर्नमेंट है, एफसीआई है, ओके, और ये तो सेंट्रल लेवल की है और ये आपकी प्रोक्योरमेंट करती है स्टेट्स के थ्रू, और स्टेट की जो एजेंसीज़ हैं वो यहाँ पर आपकी फार्मर्स से अनाज को ऊपर उठाती हैं, ठीक है। तो ये जो बीच की आपकी गवर्नमेंट प्रोक्योरमेंट एजेंसीज़ हैं स्टेट लेवल की, उनको सहायता प्रोवाइड कराने के लिए ये स्कीम यहाँ पर लॉन्च की गई है और इसके लिए बजटरी एलोकेशन यहाँ पर दिया जा रहा है। Food and civil supplies corporation जो कि स्टेट बेस्ड है और साथ ही साथ मार्केट फेडरेशंस को भी ये यहाँ पर दिया जा रहा है, जो भी उनको लॉस हुआ है during the grain procurement from the farmers, उनको ये सब सुविधा यहाँ पर प्रोवाइड की जाएगी। स्कीम कोई खास बड़ी नहीं है, ठीक है, इसीलिए ज़्यादा न्यूज़ के अंदर भी नहीं आई, बट आपको दो पॉइंट यहाँ पर याद रखने हैं कि ये किसने लॉन्च किया है, एमपी की सरकार ने लॉन्च किया है, किस लिए लॉन्च किया है, गवर्नमेंट प्रोक्योरमेंट एजेंसीज की मदद की जाएगी, ना कि फार्मर्स की, ठीक है। फार्मर्स की मदद करने के लिए लॉन्च नहीं की गई है। ऐसे सब पॉइंट्स निकलते हैं और आप फिर चक्कर खा जाओगे, ठीक है, ये आपको यहाँ पर याद रखना है। <clears throat> चंडीगढ़ यूनिवर्सिटी ने लॉन्च किया है एक ऐसा एप्लीकेशन, एक मोबाइल ऐप जो कि ये डिटेक्ट कर सकता है कि आपकी क्रॉप में डिजीज़ है या नहीं है। इमेज को देखिए, पत्ती को स्कैन करके आप पता कर सकते हो कि पौधे में किस तरीके की बीमारियां हैं, ओके। ऐप का कोई फैंसी नाम नहीं है, इसीलिए खबर आई ये मुश्किल ही है, बट ऐसा पूछा जा सकता है कि अभी अभी कौन सी यूनिवर्सिटी ने क्रॉप डिजीज़ को डिटेक्ट करने के लिए एक मोबाइल ऐप लॉन्च किया है। चंडीगढ़ की यूनिवर्सिटी ने किया है। आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस पर बेस ये ऐप है और इसके अंदर जो इंडियन फार्मर्स हैं जिनको क्रॉप डिजीज़ के बारे में कम पता रहता है, उनको यहाँ पर इसके बारे में पता चलेगा। और अगर हम देखें तो एक साल में लगभग नब्बे हज़ार करोड़ रुपए पर ईयर, सॉरी, ठीक है, हाँ, आपको देखने के लिए मिलेगा एक साल में नब्बे हज़ार करोड़ रुपए का जो नुकसान पेस्ट और डिजीज़ के कारण यहाँ पर हो जाता है। तो क्यों ना उनको आइडेंटिफाई किया जाए और इस बीमारी को यहाँ पर ख़त्म किया जाए। जो ये इश्यूज़ फार्मर के सामने जिससे उनकी इनकम कम हो जाती है, इसके ज़रिए सॉर्ट किया जा सकता है। तो चंडीगढ़ यूनिवर्सिटी ने जो क्रॉप लॉस प्रॉब्लम है ड्यू टू डिजीज़ और पेस्ट, उसको डील, उससे डील करने के लिए ये फार्मर की असिस्टेंस सहायता प्रोवाइड कराने के लिए ये ऐप को यहाँ पर डेवलप किया है।
Zero budget natural farming could lead to yield loss. एक पैनल यहाँ पर गठित किया गया था आईसीएआर के द्वारा, एक कमेटी यहाँ पर गठित की गई थी और उन्होंने ये बताया कि अगर आप ज़ीरो बजट नेचुरल फार्मिंग यहाँ पर करते हैं तो उससे आपकी यील्ड में लॉस देखने के लिए मिलेगा। देखिए याद रखिएगा कि जब आप ऑर्गेनिक फार्मिंग करते हो तो आपकी यील्ड कम हो जाती है, आप, आप जितना प्रोडक्शन चाहते हो उतना नहीं हो पाता, प्रोडक्शन कम होता है, लेकिन सब कुछ केमिकल फ्री होता है, ऑर्गेनिक होता है, हेल्थ आपकी अच्छी रहती है उसको खाने से। यील्ड थोड़ी सी कम होगी, इकोनॉमिक बेनिफिट थोड़ा सा कम होगा, एनवायरमेंटल और हेल्थ बेनिफिट आपके बढ़ जाएंगे, ठीक है। ये पॉइंट आपका है। सेम पॉइंट आपको जीरो बजट नेचुरल फार्मिंग के साथ यहाँ पर देखने के लिए मिलेगा। जीरो बजट नेचुरल फार्मिंग की अगर हम बात करें तो ये एक नेचुरल फार्मिंग की टेक्निक है। इसके अंदर आप बिल्कुल भी केमिकल्स का यूज़ यहाँ पर नहीं करते और किसी भी तरीके के पैसे का यूज़ भी आप यहाँ पर नहीं करते। आप वाटर के लिए, फर्टिलाइज़र के लिए किसी भी तरीके का पैसे का खर्च नहीं करते। याद रखिएगा, आप यहाँ पर एक भी पैसा खर्च नहीं किया जाता। जो है खेत में से ही उठाना है, खेत में ही डालना है, खेत में ही बोना है, ठीक है। हर काम इन फील्ड होगा, इससे बाहर का कोई पैसा अंदर नहीं आएगा। ना ही आप बीज खरीदोगे, ना ही आप कुछ खरीदोगे। जो पिछला सीज़न था उससे बीज आपको बचाने हैं और उसको ही सो करना है, ओके। तो केमिकल फ्री एग्रीकल्चर है, ट्रेडिशनल इंडियन प्रैक्टिसेस पर ये आपको देखने के लिए मिलेगी, ओके। तो ये मैंने आपको इसकी डेफिनेशन थी जो कि static portion में कवर होती है, जिसको मैंने अब बॉक्स में डाल दिया है, ठीक है। तो ये हमारी इंट्रोड्यूस की गई थी 2019-20 के बजट में, और इससे जो आपकी कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन है वो रिड्यूस होती है, साथ ही साथ नेचुरल रिसोर्सेज जो कि आपके क्रॉप के चारों तरफ आपके फील्ड में अवेलेबल होते हैं, सिर्फ उनका ही यूटिलाइजेशन किया जाता है, बाहर से कुछ चीज़ लेकर के नहीं आ जाती। ये सबसे पहले प्रमोट की गई थी महाराष्ट्र के एग्रीकल्चर सुभाष पालेकर के जी के द्वारा, और इन्होंने ही बताया था इस मेथड के बारे में, ओके। तो ये चीज़ आपको यहाँ पर ध्यान में रखनी है। अगर हम बात करें जीरो बजट नेचुरल फार्मिंग की, तो इसके अंदर चार पिलर्स आ जाते हैं। एक है जीव मित्र, एक है बीज मित्र, एक है अच्छा दाना और एक है भपासा, ओके। तो ये चीज़ें हैं। जीव मित्र की बात यहाँ पर यह है कि इसके अंदर आपको केमिकल फर्टिलाइज़र का यूज़ नहीं करना और सिर्फ काउ डंग है, जैगरी, यूरिन, इन सब चीज़ों का यूज़ करके आपको यहाँ पर अपनी जो फर्टिलाइज़र है, ऑर्गेनिक फर्टिलाइज़र, उसको यहाँ पर तैयार करना है। बीज मित्र आ जाता है जो आपके सीड हैं, जो आपके सीड हैं पिछली फसल के, उनको यहाँ पर लेकर के आना है और आपकी जो फसल है उसको फंगस से भी प्रोटेक्ट करना है, सीड बॉर्न डिजीजेज जो हैं उनसे भी प्रोटेक्ट करना है, ओके। तो ये बीज मित्र आ जाता है। फिर ये आ जाता है कुछ अच्छा दाना है, ओके। मल्चिंग आपको यहाँ पर करनी है और डीप पिलोइंग आपको यहाँ पर नहीं करनी, ओके। डीप पिलोइंग को यहाँ पर, जिसको डीप टिलेज कहते हैं, वो सब आपको नहीं करना। टॉप सॉइल को प्रोटेक्ट रखने के लिए आपको मल्चिंग प्रैक्टिसेस अपनानी है। एक आ जाता है आपका भपासा, ensuring presence of air and water molecules आपकी सॉइल के अंदर यहाँ पर होने चाहिए, सॉइल ऑर्गेनिक कार्बन बनी हुई होनी चाहिए, इस चीज़ के ऊपर फोकस यहाँ पर है। इरीगेशन आप उसी तरीके से करें जितनी ज़रूरत है, यानी कि इसके अंदर भी आप देखो कि नून के दौरान इरिगेशन की बात की गई है, दोपहर में आप इरिगेशन प्रैक्टिसेस को अंजाम देंगे, पर ड्रॉप मोर क्रॉप वाला एस्पेक्ट यहाँ पर जुड़ जाता है। तो ये अब कुछ नहीं है इसके अंदर, ये आप देखो कि पैनल गठित हुआ और पैनल ने बताया कि अगर आप जीरो बजट नेचुरल फार्मिंग करते हो तो जो आपकी एग्रीकल्चर क्रॉप्स हैं उनका प्रोडक्शन रिड्यूस हो जाएगा। ओके, ये चीज़ आपको यहाँ पर मिली। इन्होंने बताया कि आप जीरो बजट नेचुरल फार्मिंग ना करके आप उसके अल्टरनेटिव्स को यूज़ कर सकते हो, लाइक कंजर्वेशन एग्रीकल्चर प्रैक्टिसेस को, जो कि कुछ हद तक जीरो बजट नेचुरल फार्मिंग की तरह ही होती है, बट उसमें आपकी यील्ड यहाँ पर कम नहीं होती। आप इंटरक्रॉपिंग कर सकते हो, क्रॉप डाइवर्सिफिकेशन कर सकते हो, इंटीग्रेट न्यूट्रिएंट मैनेजमेंट कर सकते हो, फार्म यार्ड मैनुअर कर सकते हो, और बहुत तरीके की सस्टेनेबल एग्रीकल्चर प्रैक्टिसेस होती हैं, उससे आप सॉइल की हेल्थ को इम्प्रूव कर सकते हो। उनसे आपकी जो क्रॉप है उसकी यील्ड भी कम नहीं होगी, लेकिन जीरो बजट नेचुरल फार्मिंग से होगी। ठीक है, तो ये पॉइंट आपको यहाँ पर ध्यान में रखना है। फिर ये मकर संक्रांति मनाई गई और अलग-अलग जगह पर अलग-अलग नाम से जाना जाता है, क्योंकि ये एक हार्वेस्ट फेस्टिवल है और इसीलिए आपको इसके नाम थोड़े से पढ़ लेने हैं कि अलग-अलग जगहों पर इसको किस नाम से यहाँ पर सेलिब्रेट किया जाता है। ओके, लाइक गुजरात है तो उत्तरायण के नाम से मनाते हैं, यूपी है तो उसमें खिचड़ी के नाम से यहाँ पर इसको मनाया जाता है, और मिजोरम है तो बिहू के नाम से। ओके, तो ऐसा सब यहाँ पर दिया गया है। इस इमेज को एक बार ज़रूर से पढ़िएगा। Minister of consumer affairs food and public distribution ने यहाँ पर सजेस्ट किया है कि एफसीआई जिसकी सिचुएशन बहुत ज़्यादा ख़राब है उसमें रिफॉर्म्स की ज़रूरत है। तो पाँच पॉइंट यहाँ पर इन्होंने बताए कि किस तरीके से रिफॉर्म्स लिए जा सकते हैं। Food processing food corporation of India का 58वां फाउंडेशन डे यहाँ पर था, उसमें स्पीक कर रहे थे। मिनिस्टर ने बताया कि पांच प्रिंसिपल जो कि एफसीआई की प्रोग्रेस को इम्प्रूव कर सकते हैं, उसमें पहला है कि चेंज पब्लिक परसेप्शन, लोगों की जो नज़रें हैं एफसीआई के लिए उनको चेंज करना पड़ेगा। इनएफिशिएंसी जो एफसीआई ने यहाँ पर दिखाई है, करप्शन जो एफसीआई ने यहाँ पर दिखाया है उसको चेंज करना पड़ेगा, लोगों की नज़रों में इसको ऑनेस्ट बनाना पड़ेगा। फोकस करना पड़ेगा on integrating end to end tech solutions, तो टेक्नोलॉजी के इंटीग्रेशन की बात यहाँ पर की गई है। प्रोक्योरमेंट से लेकर के डिलीवरी तक आपको टेक बेस यहाँ पर होना पड़ेगा, टेक्नोलॉजी लेकर के आनी पड़ेगी जिससे कि लीकेज फ्री डिस्ट्रीब्यूशन यहाँ पर किया जाए और ऑपरेशनल एफिशिएंसी भी यहाँ पर बढ़ाई जा सके। एक ग्रीवियंस रेड्रेसल मैकेनिज्म यहाँ पर चाहिए जो कि फार्मर्स हैं या फिर फार्मर प्रोड्यूसर ऑर्गेनाइजेशन है और वो उस पर अपनी शिकायतें दर्ज कर सकें। उसके अलावा एक मॉडर्न इंफ्रास्ट्रक्चर और लॉजिस्टिक्स के लिए प्लान होना चाहिए। ग्लोबल बेस्ट प्रैक्टिसेस भी आपको इंडिया के अंदर लॉन्च करनी है ताकि एफसीआई की स्थिति में सुधार किया जा सके। ये सारे पॉइंट आपको याद रखने थे। पूछा जा सकता है कि एफसीआई में कैसे सुधार किया जाए। केवीजी बैंक ने ज्वाइन किया है मैकविन टेक के साथ एक एमओयू साइन किया है और ये फाइनेंस करेंगे सोलार पावर पंप्स को, जो बेसिकली सोलार पंप सेट यहाँ पर लगाए जा रहे हैं फार्मर्स के लिए, उनको यहाँ पर ये देंगे। तो रूरल जो आपका रीजनल बैंक है जिसका नाम है कर्नाटका विकास ग्रामीण बैंक, इन्होंने साइन किया एमओयू किसके साथ, मैकविन टेक्नोलॉजीज़ के साथ। और जो सोलार पंप यहाँ पर लगाए जा रहे हैं केरोसिन यानी डीजल बेस्ड जो इक्विपमेंट है, पंप सेट है, उनको रिप्लेस करने के लिए वो पंप सेट यहाँ पर ये लोग यहाँ पर मदद करेंगे। ओके, तो ये बैंक इस तरीके से यहाँ पर काम करेगा। के वी जी बी ये पहला बैंक है जिसने सोलार लोन स्कीम को इस तरीके से लॉन्च किया है। नाबार्ड ने साइन किया है एक पैक्ट, किसके साथ? आर्थिम पैक्ट डिजिटल लोन्स के साथ, और ये सपोर्ट करेगा सेल्फ हेल्प ग्रुप्स को। तो नाबार्ड यानी national bank for agriculture and rural development, ये डायरेक्ट पॉइंट होते हैं कि नाबार्ड ने किसके साथ साइन किया, ए आर टी एच के साथ। क्यों किया है? सेल्फ हेल्प ग्रुप को सपोर्ट करेंगे, ये क्रेडिट प्रोवाइड करेंगे, payment, insurance solutions, micro M S M E enterprises को, सेल्फ हेल्प ग्रुप्स को, इनको सपोर्ट करने के लिए ये सब काम यहाँ पर किया गया। के बी आई सी ने लॉन्च की इंडिया की पहली mobile honey processing van Ghaziabad के अंदर यहाँ पर लॉन्च की। के वी आई सी के चेयरमैन आपको याद रखने हैं जिनका नाम है विनय कुमार सक्सेना। इन्होंने इंडिया की पहली mobile honey processing van launch की उत्तर प्रदेश के अंदर गाजियाबाद और गाजियाबाद के अंदर सिरोरा विलेज में इसको यहाँ पर लॉन्च किया गया। इस अ, के अंदर खासियत है कि ये जो वैन है आप इमेज के अंदर देख सकते हो, सेम वैन यहाँ पर लॉन्च की गई है। ये आठ घंटे में 300 केजी हनी को प्रोसेस कर सकती है। मोबाइल वैन है यानी कि ये आपकी चल सकती है, ये ऐसा नहीं है कि एक ही जगह पर खड़ी रहेगी। ओके, ये मोबाइल वैन है और ये के वी आई सी के द्वारा डिज़ाइन की गई है। और के वी आई सी की बेसिकली एक ट्रेनिंग सेंटर है जिसका नाम है मल्टी डिसिप्लिनरी ट्रेनिंग सेंटर, जो कि पंजोखेड़ा में है। पंद्रह लाख रुपए की ये वैन यहाँ पर बन करके तैयार हुई। वैन के अंदर टेस्टिंग लेबोरेटरी है जो कि इंस्टेंटली एग्जामिन करेगी कि हनी की क्वालिटी क्या है, उसमें एडल्ट्रेशन, चीनी वगैरह के मिश्रण तो नहीं मिलाए गए हैं। ओके, वैन जो है वो आपकी घूमेगी आपकी उत्तर प्रदेश, उत्तराखंड, हरियाणा, दिल्ली, पंजाब, राजस्थान, नॉर्थ इंडिया में अभी इस चीज़ को लॉन्च किया गया है। सेम पॉइंट आपको इमेज के अंदर भी देखने के लिए मिल जाएंगे। 500 केजी आठ घंटे में प्रोसेस करेगी, कौन कौन से स्टेट्स बेनिफिट होंगे और इन हाउस यहाँ पर इसको सेटअप किया गया है, यानी मेक इन इंडिया बनी हुई वैन है, ये चीज़ मिलेगी आपको। इसी के साथ आपको एग्री सॉरी हनी प्रोसेसिंग से रिलेटेड एक और खबर मिलेगी। जो नाफेड है आपकी, उस नाफेड ने यानी national agriculture cooperative marketing federation of India limited, इन्होंने कहा है कि हम 65 फार्मर प्रोड्यूसर ऑर्गेनाइजेशंस क्रिएट करेंगे बी कीपर्स और हनी प्रोसेसर्स को मिला करके। तो जो ऐसे फार्मर्स हैं जो कि हनी प्रोसेसिंग करते हैं या फिर मधुमक्खी पालन करते हैं, उनको मिला करके हम सिक्सटी फाइव एफ पी ओज यहाँ पर क्रिएट करेंगे ऑल ओवर द कंट्री. ऐसे सब मिशन यहाँ पर आपके लॉन्च किए गए हैं। ओके, तो ये आपको सिर्फ इतना याद रखना है कि 65 एफ पी ओ यहाँ पर लॉन्च करने की बात की गई है। नाफेड है, ट्राइफेड है, एन डी डी बी है, एन बी बी है, सब मिल करके इन सब कामों को कर रहे हैं। बट मेजर जो काम है, आइडिया जिसका होता है, उसको आपको यहाँ पर याद रखना है। नाफेड इस काम को यहाँ पर करेगा, ये एक इम्प्लीमेंट एजेंसी यहाँ पर होगी। ओके, तो स्वीट जो आपका स्वीट रिवोल्यूशन है, जो आपकी मीठी क्रांति है, हनी रेवोल्यूशन है, उसको लाने की बात यहाँ पर चल रही है। ओके, इसके अलावा जो चीपर एडेबल ऑयल्स हैं, यहाँ पर आप देखोगे कि अब ये चीप हो जाएंगे क्योंकि इस पर जो इंपोर्ट ड्यूटी है वो यहाँ पर कट कर दी है। इसके प्राइस आपको मिलेंगे कि पाँच से बीस रुपये पर लीटर तक आपका जो एडेबल ऑयल है वो सस्ता यहाँ पर हो जाएगा। ओके, तो ये थोड़ी सी चीज़ें याद रखो, बाकी इससे ज़्यादा आगे नहीं जाएंगे।
ऑलराइट, उड़ीसा ने यहाँ पर पार्टनरशिप किया है किसके साथ? वर्ल्ड फूड प्रोग्राम के साथ, और स्टेट के अंदर फूड सिक्योरिटी को इम्प्रूव करेंगे, लोगों के पास खाने के लिए फूड होना चाहिए, और फार्मर्स को रेजिलियंस यहाँ पर करेंगे, मतलब जो क्लाइमेट चेंज वगैरह के इम्पैक्ट हैं वो यहाँ पर नहीं होने चाहिए, उसको इम्प्रूव करेंगे। पाँच पॉइंट मिलते हैं कि किस तरीके से फूड सिक्योरिटी को बढ़ावा दिया जाए। तो ये पार्टनरशिप हुई है फूड सिक्योरिटी को इम्प्रूव करने के लिए, जितने भी स्मॉल मार्जिनल फार्मर्स हैं और क्लाइमेट चेंज का खतरा उन पर कम हो, उसके लिए भी उन्हें सशक्त हमें यहाँ पर बनाना है। क्लाइमेट एडवाइजरी यानी कि इन्फॉर्मेशन उनको प्रोवाइड की जाएगी कि भी आज वेदर कैसा रहेगा, सोइल की कंडीशन कैसी रहेगी, हवा चलेगी या नहीं चलेगी, ठीक है, ये सब चीज़ें आपको मिलेंगी। साथ ही साथ आप देखो कि राइट फार्मिंग कर सकें, इसके लिए उनको इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड की जाएगी, लाइवलीहुड ऑप्शंस भी प्रोवाइड किए जाएंगे ताकि फूड सिक्योरिटी और इनकम को भी इम्प्रूव किया जा सके। नई नई टूल किट्स बनाई जाएंगी, मॉड्यूल्स बनाए जाएंगे, गाइडलाइंस तैयार की जाएंगी और इसमें आपको मिलेगा कि स्मॉल होल्डर्स को फ़ायदा होगा। फार्मर्स को सपोर्ट किया जाएगा ताकि वो इन्फॉर्म्ड डिसीजन ले सकें और अपनी जो प्रोडक्टिविटी है उसको ट्रांसफॉर्म कर सकें। और जो आपका क्लाइमेट रेजिलिएंट एग्रीकल्चर सिस्टम, ये एक वर्ड निकल करके आता है, एक टर्म निकल करके आती है जिसका मीनिंग बहुत ही बड़ा है। ओके, ऐसा सब सिस्टम हमें यहाँ पर लेकर के आना है। क्लाइमेट चेंज, ग्लोबल वार्मिंग का इम्पैक्ट आपकी एग्रीकल्चर के ऊपर ना पड़े, ऐसा सिस्टम आप एग्रीकल्चर फील्ड के अंदर पहले से करके रखो। टी एन ए यू जो आपकी तमिलनाडु एग्रीकल्चर यूनिवर्सिटी आपको मिलेगी, इन्होंने एक नई राइस की वैरायटी यहाँ पर बनाई है जो कि सोडिक सॉइल की कंडीशंस होती हैं उसमें भी आपकी हेल्प करेगी। ओके, तो ये राइस की वैरायटी है, अगर आपकी सॉइल की कंडीशंस अच्छी नहीं है तब भी ये आपकी उगेगी। इसका नाम दिया गया है टी आर वाई फाइव। इससे पहले इन्होंने T R Y four, T R Y two, T R Y three भी लॉन्च किए हैं अलग अलग तरीके की सॉइल के लिए। T R Y two salt damaged soil के लिए था, टी आर वाई थ्री और टी आर वाई फोर जो था वो आपका मीडियम ड्यूरेशन वैरायटी थी, और अब टी आर फाइव यहाँ पर लॉन्च किया गया है जो कि सोडिक सॉइल के लिए हैं। ये सब काम आप देख सकते हैं कि तमिलनाडु एग्रीकल्चर यूनिवर्सिटी के अंदर एक इंस्टीट्यूट है जिसका नाम आपको ये मिल जाएगा, मुझे नहीं लगता इसको याद रखने की ज़रूरत है, और इन्होंने इसको यहाँ पर डेवलप किया है। इफ्को ने यहाँ पर इलेक्ट किया है दिलीप संघानी को और ये इनके सत्रहवें चेयरमैन यहाँ पर बने हैं। तो इफ्को के जो सत्रहवें चेयरमैन हैं वो कौन है वो आपको याद रखना है, दिलीप संघानी यहाँ पर बनाए गए हैं। इससे पहले ये वाइस चेयरमैन थे इफ्को के 2019 से। इलेक्शंस हेल्ड किए गए क्योंकि जो पिछले चेयरमैन हैं जिनका नाम था बलविंदर सिंह नकाई, और वो यहाँ पर रिज़ाइन कर गए, वो आपके उनका टर्म जो है वो यहाँ पर पूरा हो गया। ओके, ये आपका प्रेसिडेंट भी हैं national cooperative union of India के, जो कि एक एपेक्स बॉडी है कोऑपरेटिव्स की इंडिया के अंदर। 2021 में ये इसके भी प्रेसिडेंट यहाँ पर नियुक्त किए गए हैं। ओके, तो डायरेक्ट क्वेश्चन है किसको आपका इफ्को का सत्रहवां चेयरमैन नियुक्त किया गया। ओके, ऐसा क्वेश्चन निकलता है।
इसके बाद जम्मू एंड कश्मीर के अंदर एक डिस्ट्रिक्ट है रियासी डिस्ट्रिक्ट, और उसके अंदर एक विलेज आप कह सकते हो या फिर एक इलाका आप कह सकते हो जिसका नाम है जेरी सेटलमेंट, उसको डिक्लेयर कर दिया गया है first milk village of Jammu and Kashmir. Okay, तो यहाँ पर डेयरी से रिलेटेड काम ज़्यादा होता है, इसकी वजह से इसको फर्स्ट मिल्क विलेज डिक्लेयर कर दिया गया है। ओके, तो जेरी सेटलमेंट यानी जेरी हैमलेट जिसको यहाँ पर कहते हैं, इसको फर्स्ट मिल्क विलेज यहाँ पर यूनियन टेरिटरी का डिक्लेयर कर दिया गया है। और इसके अंदर जो है वो 57 एडिशनल डेयरी फार्म्स और ज़्यादा खोले जाएंगे ताकि इसके अंदर और डेयरी डेवलपमेंट किया जा सके। ओके, इसके अलावा इंटीग्रेटेड डेयरी डेवलपमेंट स्कीम भी जम्मू एंड कश्मीर के अंदर लागू है। इसके अंदर डेयरी यूनिट्स जिनके अंदर पाँच एनिमल्स आपको कम से कम है उनको 50% सब्सिडी अवेलेबल कराई जा रही है। ये इस स्कीम के अंदर है और ये स्पेशल जम्मू एंड कश्मीर की स्कीम आपको मिलेगी, तो ज़्यादा डिटेल में नहीं जाना, बट ये याद रखो स्कीम कहाँ की है, जम्मू एंड कश्मीर की। और इसके अंदर अगर किसी भी डेयरी यूनिट के पाँच, पाँच एनिमल्स हैं या उससे ज़्यादा हैं तो उसको 50% सब्सिडी हर एक इनपुट पर प्रोवाइड की जाएगी। एग नेस्ट ने यहाँ पर पार्टनरशिप की है किसके साथ, नाफेड के साथ। और ये जो महाराष्ट्र के अंदर जितने भी फार्मर प्रोड्यूसर ऑर्गेनाइजेशंस हैं उनको ट्रेन करेंगे, उनको बताएंगे कि दालें जो होती है उनकी क्वालिटी असेसमेंट कैसे की जाए, दाल को देख करके कैसे बताया जाए कि किस तरीके की चीज़ें यहाँ पर चल रही हैं। ओके, तो ये आपको याद रखना है किसने किया है, एगनेस्ट टेक्नोलॉजी ने, किसके साथ, नाफेड के साथ मिलकर के। और virtual training awareness programmes launch करेंगे एफ पी ओज़ के लिए, कौन से स्टेट में, महाराष्ट्र में, किस चीज़ के लिए, पल्स के लिए, ठीक है। तो इतना आपको यहाँ पर याद रखना है। तो फार्मर्स, अ, जो हैं उनको ट्रेन किया जाएगा ताकि मार्केट क्वालिटी स्टैंडर्ड्स मेंटेन कर सकें फार्मर्स, और स्पेशली तूर दाल, पीजन पी जैसी, अ, जो आपकी, अ, फसलें हैं उनके लिए, दालों के लिए ये सब काम यहाँ पर किया जाएगा। इन्होंने एक डिवाइस भी यहाँ पर लॉन्च की जिसका नाम है, अ, S P E C X visa. Okay, तो ये डिवाइस यहाँ पर लॉन्च की गई है और पल्स की क्वालिटी असेसमेंट के लिए ये सब काम यहाँ पर किया गया है। ये है एगनेस्ट। Okay, product innovation, availability of retail finance for small farm machinery to drive farm mechanisation. देखिए फार्म मैकेनाइजेशन पर फोकस किया जा रहा है तो उसके लिए नए नए इनोवेशंस लेकर के आने पड़ेंगे और जो स्मॉल एंड जो आपके मीडियम फार्मर्स हैं उनको मशीनरी अगर अवेलेबल करानी है तो उसके लिए नेशनल लेवल का एक फाइनेंस सिस्टम भी लॉन्च करना पड़ेगा। ये सब बातें जो हैं वो रिलीज़ की गई आरबीआई की रिपोर्ट के अंदर। आरबीआई ने एक नई रिपोर्ट रिलीज़ की, उन्होंने बताया कि इंडिया के अंदर फार्म मैकेनाइजेशन किस तरीके से बढ़ रहा है। इन्होंने बताया कि फार्म मैकेनाइजेशन इंक्रीज़ हुआ है ओवर द ईयर्स और इस समय लगभग जितने भी फार्मर्स हैं उनमें से 40 से 45% फार्मर्स ऐसे हैं जिनके जिन जिन्हें फार्म मैकेनाइजेशन की सुविधा यहाँ पर मिल रही है। इन्होंने ये भी बताया कि इंडिया में इतने सारे फार्मर्स तो हैं लेकिन और कंट्रीज़ की तुलना में बहुत ही कम है। यूएसए में 95% फार्मर्स ऐसे हैं जिनके पास फार्म मैकेनाइजेशन की सुविधा है, ब्राज़ील में 75 हैं, चाइना में 48 हैं, इंडिया में सिर्फ 40 से लेकर के 45% हैं। इन्होंने ये भी बताया कि much of this is tractorisation, India में ट्रैक्टर ही ट्रैक्टर आपको मिलेंगे, इससे ज़्यादा कोई भी फार्म मशीनरी आपके पास नहीं मिलेगी। ओके, और भी मशीन्स होती हैं ट्रैक्टर के अलावा, ठीक है, तो वो सब आपको नहीं मिलेंगी, ट्रैक्टराइजेशन ज़्यादा आपको यहाँ पर देखने के लिए मिलेगा।
आरबीआई की रिपोर्ट ने कहा कि फार्म मैकेनाइजेशन के पास पोटेंशियल है कि एग्रीकल्चर प्रोडक्टिविटी 30% से ज़्यादा इम्प्रूव की जा सके और इनपुट कॉस्ट 20% कम की जा सके। अगर हम हर किसी को फार्म मशीनरी अवेलेबल करा सकते हैं तो ये एक अच्छा तरीका यहाँ पर होगा। ओके, इन्होंने ये भी कहा कि it reduce time required to complete the farm operations and soften the drudgery associated with the agriculture labour. Agriculture labour जो है उसकी भी डिमांड यहाँ पर कम हो सकती है और फार्म ऑपरेशंस के लिए हमें टाइम भी यहाँ पर कम मिलेगा। जो चीज़ फार्मर्स आपके बहुत दिनों में करते, फार्म मशीनरी के ज़रिए वो काम जल्दी किया जा सकता है। ये सारे पॉइंट आपको यहाँ पर याद रखने हैं। इन्होंने और सजेशंस भी दिए कि किस तरीके से फार्म मैकेनाइजेशन को इम्प्रूव किया जाए। तो इन्होंने बताया कि इनोवेशन को लेकर के आएँ ज़्यादा से ज़्यादा और इंडिया स्पेसिफिक इनोवेशंस को लेकर के आएँ। जो स्मॉल फार्म है वहाँ पर मशीनरी अवेलेबल कराई जाए और स्मॉल फार्मर की ज़रूरत के हिसाब से, ताकि उसको अफोर्डेबल पड़े, वो ख़रीद सके, इस हिसाब से उसके प्राइस यहाँ पर रखे जाएँ। क्योंकि इंडिया में जितने भी फार्मर्स हैं उनमें से लगभग 70 से 80% फार्मर्स ऐसे हैं जो कि स्मॉल एंड मार्जिनल फार्मर्स हैं, उनके पास पैसे नहीं हैं ये सब मशीनरी ख़रीदने के। तो मशीनरी के प्राइस ऐसे रखे जाएँ या गवर्नमेंट सब्सिडी प्रोवाइड की जाए ताकि इस तरीके का फ़ायदा हो। रिटेल फाइनेंसिंग कर सकते हैं बाय स्पेसिफिक टारगेट, और ये नाबार्ड के द्वारा फंडिंग की जा सकती है इन सब चीज़ों की कि वो मशीनरी को अवेलेबल कराएँ। ट्रैक्टर तो है ही, उनको ना अवेलेबल कराएँ, लेकिन जो और मशीनरी हैं स्मॉल फार्म मशीनरी वो अवेलेबल करा सकते हैं। इसके अलावा एक टर्म होती है प्रायोरिटी सेक्टर लेंडिंग, उसके ज़रिए आप फार्म इक्विपमेंट के लिए लोन्स को प्रोवाइड करा सकते हैं बैंक का योगदान लेकर के। ओके, तो ये चीज़ें भी आपको देखने के लिए मिलेंगी। इसके अलावा कुरुक्षेत्र मैगजीन भी आप यहाँ पर पढ़ सकते हैं जो कि स्मार्ट एग्रीकल्चर के ऊपर थी और ये काफ़ी अच्छी है। और स्मार्ट एग्रीकल्चर चूँकि एग्रीकल्चर के ही करंट अफेयर्स हैं तो बेसिक जो मुद्दे हैं वो कवर कर लिए जाते हैं इसके अंदर में। उसके बाद इंडिया इमर्ज हुआ और दुनिया का लार्जेस्ट एक्सपोर्टर बन चुका है घेरकिन्स और खीरा का। ठीक है, तो खीरा आप यहाँ पर याद रखोगे, जो खीरे आते हैं बाजार में, ओके, उनका सबसे बड़ा लार्जेस्ट एक्सपोर्टर यहाँ पर बन गया। लगभग 200 बिलियन मार्क यहाँ पर हमने एक्सपोर्ट के उसको क्रॉस कर लिया है। कुकुम्बर से लेकर के अगर आप देखो, which is globally referred as the gherkin और corkin in the last financial year. Okay, तो ये सब चीज़ें आपको यहाँ पर पता चलेंगी और कोई बड़ी खबर नहीं है, बस इतना याद रखना है कि हम किस फील्ड में दुनिया के लार्जेस्ट एक्सपोर्टर बन चुके हैं। तो गेरकिन्स, कुकुम्बर वगैरह के क्षेत्र में हम लार्जेस्ट एग्रीकल्चर जो एक्सपोर्टर हैं वो यहाँ पर बन चुके हैं। Okay, gherkins are exported under two category like cucumber and gherkin. दो चीज़ों के अंदर ये आपकी एक्सपोर्ट की जाती है और अलग-अलग तरीके से बनाई जाती है। आपकी विनेगर है, एसिड, एसिटिक एसिड है, में प्रिजर्व करके इसको रखा जाता है और प्रोसेसिंग इसकी किस तरीके से की जाती है उस बेस पर ये दो तरीके से एक्सपोर्ट की जाती है। Gherkin cultivation, processing and export India में 1990 से स्टार्ट हुई और तमिलनाडु, आंध्र प्रदेश, तेलंगाना जैसे स्टेट्स में ज़्यादा यहाँ पर प्रचलित है। 15% दुनिया का जो प्रोडक्शन है इसका इंडिया में किया जाता है। तो ऐसे सब पॉइंट यहाँ पर याद रखने हैं।
कि ये चीज़ें आपकी और जो है वो चालू हैं और इस तरीके से आपका काम होता है। उसके अलावा एग्री न्यूट्री गार्डन वीक यहाँ पर सेलिब्रेट किया गया और ये सेलिब्रेट किया गया अंडर दीनदयाल अंत्योदय योजना national rural livelihood mission के अंदर। तो day N R L M जो स्कीम है इसके अंदर में एग्री न्यूट्रिशन गार्डन वीक शुरू किया गया। इमेज अगर आप देखें तो 10 जनवरी से लेकर के 17 जनवरी के बीच में इसको यहाँ पर सेलिब्रेट किया गया और इसका एम है जो एग्री न्यूट्री गार्डन्स हैं रूरल हाउस होल्ड्स के अंदर उनके लिए अवेयरनेस कैंपेन्स चलाना है, इनके एस्टेब्लिशमेंट को बढ़ावा देना है। ओके, तो ये आपको समझ में आना चाहिए। जो फार्मर की न्यूट्रिशन नीड है या एक्सेस प्रोडक्शन है, अगर कुछ भी हुआ है तो वो किस तरीके से किया जाए, उसका मैनेजमेंट किस तरीके से किया जाए, उसको किस तरीके से बेचा जाए कि ज़्यादा से ज़्यादा इनकम जनरेशन हो, उस सबको देखते हुए ये काम यहाँ पर किया गया। प्रमोट करेगा न्यूट्रिशनल अवेयरनेस कि आप जो कुछ उगा रहे हैं उसमें न्यूट्रिशन की मात्रा ज़्यादा से ज़्यादा होनी चाहिए। एजुकेशन भी अवेलेबल कराएगा, बिहेवियरल चेंज भी कर करने पड़ेंगे, ट्रेडिशनल नॉलेज भी यूज़ करनी पड़ेगी और न्यूट्रिशन सेंसिटिव एग्रीकल्चर भी प्रोवाइड करानी पड़ेगी। ये सब काम इसके अंदर में होंगे। डे एन आर एल एम जो स्कीम यहाँ पर है ये एक फ्लैगशिप प्रोग्राम है सरकार का और इससे जो पॉवर्टी रिडक्शन का काम किया जाएगा, आपका self help group, farmer producer organisation, specially women का योगदान लेते हुए स्ट्रॉन्ग जो आपके इंस्टीट्यूशंस हैं वो क्रिएट किए जाएंगे ताकि लोग जो गरीब लोग हैं वो खुद ही जो आपकी इस तरीके के मैकेनिज़्म होते हैं लॉ वगैरह डिफाइन करने के, उनमें खुद ही एंट्री ले सकें और ये काम यहाँ पर हो सके। तो ये कैंपेन है इस तरीके का। मिनिस्ट्री ऑफ एग्रीकल्चर ने और फार्मर वेलफेयर ने इशू की हैं गाइडलाइंस कि किस तरीके से ड्रोन का यूज़ एग्रीकल्चर के अंदर होगा। तो ये बात सीधे सीधे निकल करके आई और ये जो गाइडलाइंस हैं ये इशू की गई हैं under sub mission on agriculture mechanisation के अंदर और इसके अंदर जो ड्रोन्स हैं अब उनका यूज़ यहाँ पर किया जाएगा और इसके लिए गाइडलाइंस यूज़ की गई हैं। सरकार ने कहा है कि हम 10 लाख रुपए की ग्रांट यहाँ पर देंगे एग्रीकल्चर इंस्टीट्यूट्स को कि वो ड्रोन्स को परचेज़ करें। ओके, पहला पॉइंट तो ये बात इन्होंने अपनी गाइडलाइंस में लिखा। उसके बाद इन्होंने ये भी लिखा कि financial assistance to custom hiring centres भी प्रोवाइड की जाएगी जो कि कोऑपरेटिव सोसाइटी ऑफ फार्मर्स के द्वारा डेवलप होंगे, यानी कि एफ पी ओज या रूरल एंटरप्रेन्योर्स के द्वारा अगर वो ड्रोन्स को खरीदते हैं तो उनको भी फाइनेंशियल असिस्टेंस प्रोवाइड की जाएगी। ओके, दूसरा पॉइंट आपको ये याद रखना है कि गाइडलाइंस के अंदर में क्या है। ओके, बाकी आपको कुछ भी याद नहीं रखना। ड्रोन का यूज़ आप एग्रीकल्चर में कर सकते हो, ये एक एवरग्रीन टॉपिक है। रूटीन एक्टिविटीज़ के लिए लाइक पेस्टिसाइड स्प्रे करना है, क्रॉप मॉनिटरिंग करनी है वगैरह वगैरह। उसके अलावा एडवांस एक्टिविटीज़ लाइक सॉइल को मैनेज करना है, फील्ड एनालिसिस करना है, इंडिविजुअल प्लांट की ग्रोथ देखनी है, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस और इसके चलते आपके काफ़ी सारे यूज़ ड्रोन के देखने के लिए मिल जाते हैं।
उसके बाद आईसीएआर के अंदर एक इंस्टीट्यूट है जिसका नाम है national centre for research on seed spices. इन्होंने एसबीआई के साथ कोलेबरेट किया है, यानी कि आपका स्टेट बैंक ऑफ इंडिया के साथ कोलेबरेट किया है। और अब स्टेट बैंक ऑफ इंडिया का जो मोबाइल ऐप है जिसका नाम है योनो ऐप, उसका नाम फार्मर्स के लिए किया गया योनो कृषि ऐप। इस ऐप पर किसान स्पाइसेस के लिए सीड भी खरीद सकते हैं। तो इस ऐप पर पहले से ही फर्टिलाइज़र आप देख सकते हो, मंडी मित्र, एग्री गोल्ड लोन, ठीक है, ये सब पहले से ही अवेलेबल हो रहा है। और अब इस ऐप के अंदर आप देखोगे कि स्पाइसेस से रिलेटेड जो सीड हैं वो भी आपको अवेलेबल कराएंगे। तो ऑनलाइन आप आ, किसी भी स्पाइसेस के सीड खरीदना चाहते हैं, लाइक कोरिएंडर के हैं, कुमिन के हैं, फेनल के हैं, इन सब के अगर आप कलौंजी वगैरह के सीड्स खरीदना चाहते हैं तो आप ऑनलाइन ऑर्डर कीजिए, आपके घर पे पहुंचा दिए जाएंगे। ओके, तो ये सब काम योनो कृषि ऐप के ज़रिए किया जा रहा है, आपको इतना यहाँ पर याद रखना है। उसके बाद पीएम फसल बीमा योजना, जो कि आपकी कई सारे इसके अंदर चैलेंजेस देखने के लिए मिले। मैंने आपको पिछली तीन वीडियो में इन चीज़ों के बारे में पढ़ाया कि फसल बीमा योजना में किस तरीके के चैलेंजेस हैं। इसमें पता चला है कि क्रॉप इंश्योरेंस तो किया गया, लेकिन उसके जो क्लेम्स हैं वो 822 करोड़ रुपए के पेंडिंग पड़े हुए हैं 2016 से। 2016 से 2016-17 से आप देखो कि कोई भी जो फसल बीमा योजना के क्लेम्स हैं वो डिस्ट्रीब्यूट नहीं किए गए हैं फार्मर्स को। तो ऐसे फार्मर्स जिन्होंने प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना के अंदर ऑप्ट किया था और उन्हें किसी भी तरीके के क्लेम्स नहीं मिले 2016-17 से, और अनपेड अमाउंट जो है वो लगभग 2822 करोड़ रुपए का यहाँ पर है। आप इस यहाँ पर दो और लगाइएगा, ठीक है, 2822 करोड़ रुपए का ये आपको मिलेगा। और स्टेट गवर्नमेंट का फेलियर दिखा, सेंट्रल गवर्नमेंट का फेलियर दिखा, और फेयर कंट्रीब्यूशन भी नहीं हो रहा है स्कीम के अंदर। ये सब दिक्कतें सामने आ रही हैं जैसे कि डिस्कस की गई थी। ये स्कीम 2016 में लॉन्च की गई थी और वॉलंटरी प्रोग्राम्स था, स्टेट्स को पार्टिसिपेट करना था इसके अंदर, रिस्क परसेप्शन को देखते हुए, फाइनेंशियल कॉन्स्टेंट को देखते हुए। लगभग 27 से ज़्यादा स्टेट यूनियन टेरिटरीज ने इसको अपने लॉन्च भी कर लिया। हालांकि ये अभी में देखने के लिए मिलेगा कि ये सब विड्रॉ भी यहाँ से कर रहे हैं। ओके, तो ये दिक्कतें हैं। आपको सिर्फ इतना याद रखना है कि एक प्रॉब्लम जो और मोटी बड़ी होती चली जा रही है वो ये है कि क्रॉप इंश्योरेंस के जो क्लेम्स हैं वो डिस्ट्रीब्यूट नहीं किए जा रहे, तो फार्मर्स तक सम कैसे पहुंचेगा, टोटल सम इंश्योर देखिए आप कितना ज़्यादा यहाँ पर हो चुका है। ओके, कैसे काम चलेगा। तो ये कुछ कमियाँ यहाँ पर नज़र आई देखने के लिए। इसके बाद इंडिया का जो एग्रीकल्चर एक्सपोर्ट्स हैं, कहा जा रहा है कि 2022-23 में 50 बिलियन डॉलर तक पहुंच जाएंगे इंडिया के एग्रीकल्चर एक्सपोर्ट। तो इंडिया के एग्रीकल्चर एक्सपोर्ट्स की अगर हम बात करें तो 23.21% हैं और परसेंट से ग्रो हुए हैं अप्रैल दो से लेकर के नवंबर 2021 तक, और लगभग 31 बिलियन डॉलर से ये बढ़े हैं। कॉमर्स मिनिस्ट्री ने ये डाटा यहाँ पर दिया और कहा है कि 2022-23 में ये 50 बिलियन डॉलर तक पहुंच जाएंगे। तो इतना याद ज़रूर से रखो कि एग्रीकल्चर एक्सपोर्ट्स बढ़ रहे हैं और लगभग 50 बिलियन डॉलर तक पहुंचने के टारगेट 2022 तक यहाँ हमारे हैं।
इसके बाद सरकार ने कोविड नाइन्टीन के दौरान भी एक्सपोर्ट्स को बढ़ावा देने के लिए काफ़ी कुछ किया है, लाइक एक्सटेंड की है बहुत सारे सर्टिफिकेशन जो ख़त्म होने वाले थे, जिनकी वैलिडिटी ख़राब होने वाली थी, उनको एक्सटेंड किया है और एक्सपायरेशन जो उनकी एक्सपायरी डेट थी उसको भी यहाँ पर बढ़ावा दिया है। ओके, साथ ही साथ कंट्रोल रूम्स भी यहाँ पर एस्टेब्लिश किए हैं, ऑनलाइन सर्टिफिकेट इशू किए हैं एक्सपोर्ट्स के लिए और जो टेस्टिंग फैसिलिटीज़ हैं उनको भी यहाँ पर लॉन्च किया है। तो इस तरीके से अगर हम ग्रो करते रहे तो हमारे जो एग्रीकल्चर एक्सपोर्ट हैं वो ऐसे हो जाएंगे जो कि हिस्ट्री में कभी भी नहीं हुए, ये बात इनकी रिपोर्ट ने यहाँ पर कही। ओके, तो ये सब पॉइंट्स भी आपको यहाँ पर ध्यान में रखने हैं। फार्मर्स ज़्यादा से ज़्यादा यहाँ पर यील्ड को बढ़ावा दे सकें, farmers to get high yield from the newly launched bajra hybrid जिसका नाम है सन मैक्स। तो ये सन मैक्स नाम की आप इमेज के अंदर देख सकते हो कि एक बाजरा के लिए नई हाइब्रिड लॉन्च की गई जिसका नाम है सन मैक्स और इससे फार्मर्स की यील्ड बढ़ सकती है। जो कंपनी है जिसका जिसका नाम है नूजीवेडू सीड्स लिमिटेड कंपनी, इन्होंने लॉन्च किया है इसको सन मैक्स को और डिजिटल प्लेटफॉर्म के जरिए इसको लॉन्च किया गया। पाँच हज़ार फार्मर्स उसमें पार्टिसिपेट हुए। इन्होंने कहा कि अस्सी से पचासी दिन में फसल मैच्योर हो जाएगी और तो और ये यहाँ पर आप देखो समर में भी आप इसको बो सकते हो और ये गिरती भी नहीं है फसल और सात से आठ फीट तक देखने के लिए मिलेगी। इसके जो सीड हैं वो सॉलिड हैं और ग्रेन्स भी ज़्यादा मिलेंगे, आपकी प्रोडक्टिविटी बढ़ेगी, हाई क्वालिटी सीड यहाँ पर देखने के लिए मिलेंगे, यील्ड भी यहाँ पर आप पर बढ़ेगी। ठीक है, ये सारे पॉइंट आपको यहाँ पर ध्यान में रखने हैं। चौदह एग्रीकल्चर स्टार्टअप्स यहाँ पर सेलेक्ट किए गए हैं। नेशनल स्टार्टअप अवार्ड्स 2021 यहाँ पर सेटअप किए गए। देखिए नेशनल स्टार्टअप अवार्ड 2021 यहाँ पर बांटे गए और टोटल जो हैं वो 46 इंडियन स्टार्टअप्स को ये अवार्ड दिए जाने थे। उनमें से चौदह एग्री स्टार्टअप्स को चूज़ किया गया है जिन्होंने कुछ किया और जो कि बेसिकली अगर देखें कि इंडियन सोसाइटी के लिए नए इनोवेशन लेकर के आ सकते हैं। ऐसे चौदह इंडियन एग्रीकल्चर स्टार्टअप्स हैं। टोटल छियालीस स्टार्टअप्स को मिलेगा, उसमें एग्री स्टार्टअप्स की संख्या है चौदह। इतना आपको यहाँ पर याद में रखना है। तो ये अवार्ड इस तरीके से यहाँ पर डिस्ट्रीब्यूट किए गए और ये ऐसे स्टार्टअप्स को दिए जाते हैं जिनका कंट्रीब्यूट, जो अच्छा कंट्रीब्यूट करते हैं इकोनॉमिक डायनामिज्म में, इनोवेशन लाते हैं, कंपटीशन क्रिएट करते हैं मार्केट के अंदर और ये सब बिजनेस होते हैं जो कि जॉब क्रिएशन में हाई पोटेंशियल रखते हैं और वेल्थ क्रिएशन भी कर सकते हैं और इनका सोशल इम्पैक्ट भी ज़्यादा होता है। ऐसे छियालीस प्रोजेक्ट उठाए गए थे जिनमें से कि चौदह एग्रीकल्चर से रिलेटेड थे। आर एम एस आई और ये एक कंपनी है क्रायोप्लास्टिक, ये पूरा नाम है इनका R M S I cryoplastic. तो best women ag tech entrepreneurship का अवार्ड इन्होंने ही जीता है। ठीक है, तो जस्ट सीधा न्यूज़ है कि किसने best women ag tech entrepreneurship का अवार्ड जीता, R M S I Croplastic ने इसको यहाँ पर जीता है। ओके, क्रोप्लास्टिक नहीं है ये, ये आपका क्रॉप एनालिस्ट है। ठीक है, तो इसको आप इस तरीके से यहाँ पर देखिएगा कि क्रॉप ये रहा, एलाइस्टिक्स यहाँ पर ये रहा। ठीक है, तो इस तरीके से आप इसको यहाँ पर याद रखिएगा कि इन्होंने जीता है। ओके, और इनकी जो चेयरमैन है वो उनका नाम मिल जाएगा आपको रोली जिंदल, जो कि को फाउंडर हैं और इन्होंने इसको यहाँ पर रिसीव किया अवार्ड को। ओके, और ये अवार्ड जो है वो फिक्की एग्री स्टार्टअप अवार्ड 2021 के अंदर में सेलिब्रेट किए जा रहे थे और इसके अंदर बेस्ट वुमेन एग्टेक कैटेगरी का अवार्ड इनको यहाँ पर दिया गया। असम की गवर्नमेंट ने लॉन्च किया है एक एग्रीकल्चर कमीशन और सरकार ने कहा है कि हम एक एग्रीकल्चर कमीशन लॉन्च करेंगे जिसके अंदर अलग-अलग तरीके के स्पेशलिस्ट होंगे, साइंटिस्ट होंगे, जो कि नए-नए एग्रीकल्चर प्रोडक्शन सॉल्यूशंस को इन्वेस्टिगेट करेंगे कि किस तरीके से उन सॉल्यूशंस पर बेहतरीन काम किया जा सकता है। ओके, तो ये काम यहाँ पर आपका किया गया असम की सरकार के द्वारा, आपको ये पॉइंट यहाँ पर याद रखना है। तो जो कमर्शियल एग्रीकल्चर प्रोडक्शन है असम के अंदर, उसको एग्जामिन किया जाएगा कि हम किस तरीके से और ज़्यादा एग्रीकल्चर यील्ड को बढ़ा सकते हैं, नए नए सॉल्यूशंस लेकर के आ सकते हैं, क्लाइमेट रेजिलिएंट एग्रीकल्चर को प्रोड्यूस कर सकते हैं। ओके, और ड्रॉट रेजिस्टेंस, फ्लड रेजिस्टेंस, इस तरीके की जो क्रॉप्स हैं उनको उगा सकते हैं, उसके ऊपर ये सब एनालिसिस एग्जामिन यहाँ पर किया जाएगा। तो चीफ मिनिस्टर ने अपने स्टेटमेंट पे इन बातों को बताया। इन्होंने कहा कि इसके ज़रिए हम जो हैं वो फार्मर्स का प्रॉफिट यहाँ पर बढ़ाएंगे और प्रोडक्शन भी यहाँ पर बढ़ाएंगे। इसके अंदर हमने जो कमीशन सेटअप किया है उसमें कई सारे स्पेशलिस्ट भी मौजूद हैं और कई सारे एग्रीकल्चर साइंटिस्ट भी हैं जो कि असम की ज्योग्राफी, टोपोग्राफी और डिस्ट्रीब्यूशन को लेकर के रिकमेंडेशंस देंगे। उसके बाद न्यूज़ आती है माया सिविलाइजेशन की। ये हिस्ट्री रिलेटेड न्यूज़ है लेकिन एग्रीकल्चर के अंदर कवर की गई है क्योंकि अभी तक ये माना जाता था कि माया सिविलाइजेशन जो कि मैक्सिको में यहाँ पर निकल कर के आई, उसका जो फॉल हुआ, मतलब सिविलाइजेशन जो ख़त्म हुई वो इस वजह से हुई क्योंकि ड्रॉट्स आए थे। लेकिन अब हमें पता चला है कि ड्रॉट्स वगैरह कुछ नहीं आए। माया सिविलाइजेशन के पास क्रॉप ड्रॉट रेजिस्टेंस जो फसलें थीं वो यहाँ पर प्रेजेंट थीं। तो इसका जो कोलैप्स हुआ वो किस वजह से हुआ वो तो हमें अभी भी नहीं पता, लेकिन अभी जब अभी तक जो हमें पता था कि ड्रोट की वजह से हुआ है वो एक कारण नहीं है, ये एक नई स्टडी में हमें ये बात यहाँ पर पता लगी है। ओके, तो माया सिविलाइजेशन की बात हो रही है और ये लगभग 600 से लेकर के 800 एडी पहले यहाँ पर रहा करती थी। ये अचानक से कोलैप्स हो गई, लोगों को लगा ड्रोट आया होगा, लेकिन अब पता चला है कि ड्रोट तो आ ही नहीं सकता क्योंकि उनके पास 500 से ज़्यादा एडिबल प्लांट्स की वैरायटी थी जो कि ड्रोट के अगेंस्ट रेजिस्टेंस थी। ओके, जिन पर ड्रोट का कोई भी असर नहीं पड़ सकता था। तो ड्रोट तो एक कारण हो ही नहीं सकता, कोई और कारण है अभी पता नहीं चला है। तो माया सिविलाइजेशन आप देख सकते हो कि मैक्सिको के अंदर में यहाँ पर आपको मिल जाएगी, ग्वाटेमाला वगैरह के बॉर्डर पर। ओके, तो ये पॉइंट आपको पता होना चाहिए। उसके बाद APEDA agriculture and processed food products export development authority ने पहला शिपमेंट किसका, मरायूर जगरी का। तो एक तरीके की गुड़ की वैरायटी है और केरल में ये यहाँ पर उगाई जाती है, उगाई क्या जाती है। केरल का फेमस यहाँ पर जो फूड प्रोडक्ट आपको मिलेगा और इसको दुबई में एक्सपोर्ट किया है। पहली बार इसको यहाँ पर एक्सपोर्ट किया जा रहा है दुबई। और पढ़ हम इसलिए रहे हैं क्योंकि मरायूर जगरी जीआई टैग इसको यहाँ पर मिला हुआ है और केरल का ये फेमस प्रोडक्ट है, इसको दुबई यहाँ पर एक्सपोर्ट किया जा रहा है। आपको इतना पॉइंट यहाँ पर याद रखना था कि जीआई टैग इसको मिला हुआ है। इसके अलावा यूएसए ने यहाँ पर आपका दो साल का बैन लगाया था कि इंडिया से किसी भी तरीके के मैंगो नहीं आएंगे, किसी भी तरीके के पोमीग्रेनेट यानी अनार यूएसए के अंदर नहीं आएंगे। लेकिन अब उस बैन को यहाँ पर हटा लिया है और अब कहा है कि हम इंडियन मैंगो का भी इंपोर्ट करेंगे और हम पोमीग्रेनेट्स का भी इंपोर्ट करेंगे। इंडिया ने कहा है कि आप इतना ओपन कर रहे हो तो हम भी ओपन कर देते हैं और अब हम अमेरिकन चेरीज़, पोर्क, अल्फ़ाल्फ़ा को अपने डोमेस्टिक मार्केट में लेकर के आएंगे। तो आपको पॉइंट याद रखना है कि यूएसए को हमारी तरफ से क्या जाएगा, हमारी तरफ से जाएगा इंडियन मैंगो और पोमीग्रेनेट, और हमारी तरफ को क्या आएगा, हमारी तरफ को आएगा यहाँ पर अमेरिकन चेरीज, पोर्क और अल्फ़ाल्फ़ा। ठीक है, तो ये आपको दोनों चीज़ें यहाँ पर याद में रखनी है, ये सब होंगे। उसके बाद सेंटर ने यहाँ पर अपनी जो मॉइस्चर कंटेंट लिमिट है उनको रिड्यूस किया है। देखिए, हाँ, जब एफसीआई फार्मर्स से वीट है, राइस है यहाँ पर ख़रीदने के लिए जाती हैं तो वो चेक करते हैं कि उनकी वीट है, उनकी राइस है, उसमें मॉइस्चर कंटेंट कितना है। अगर मॉइस्चर कंटेंट बारह परसेंट से ज़्यादा है वीट के अंदर तो उसको रिजे उसको आधा पैसा दिया जाता है, उसकी जो पैसे हैं उसमें कमी कर दी जाती है और फार्मर को लॉस हो जाता है। अगर मॉइस्चर की लिमिट चौदह परसेंट से ज़्यादा है तो उसको अनाज को ख़रीदा ही नहीं जाता और फार्मर का वो जो अनाज है वो बेकार हो जाता है या फिर उसे सस्ते दामों में कहीं और बेचना पड़ता है। इससे फार्मर की प्रोडक्टिविटी गिर जाती है। तो जो मॉइस्चर कंटेंट की लिमिट है ये फार्मर्स के लिए बहुत ज़्यादा दिक्कत का कारण है। अब सेंटर ने यहाँ पर इसको और ज़्यादा रिड्यूस किया है तो इससे फार्मर्स को नुकसान होगा या फ़ायदा होगा? ऑब्वियसली नुकसान होगा। देखिए, पहले बारह परसेंट लिमिट थी तो पैसा आधा मिलता था, अब दस परसेंट लिमिट होगी तो पैसा दस परसेंट से ज़्यादा पर ही आपको आधा मिलना लगेगा। मान लो आपकी कंटेंट में लिमिट ग्यारह परसेंट मिली, ठीक है, अगर पहले अगर हम बारह परसेंट पर देखते तो हमें फ़ायदा होता, लगभग आधा पैसा तो मिलता, लेकिन अब हमें आधा पैसा भी नहीं मिलेगा क्योंकि ग्यारह परसेंट पे आपका पूरा का पूरा अनाज रिजेक्ट कर दिया जाएगा। तो ये सब पॉइंट आपको यहाँ पर पता होनी चाहिए कि ये जो लिमिट है इसको रिड्यूस करने की बात चल रही है। राइस के लिए ये लिमिट है आपकी सोलह से लेकर के सत्रह परसेंट और वीट के लिए ये लिमिट है बारह से लेकर के चौदह परसेंट। अगर आपका अनाज चौदह परसेंट से ऊपर मॉइस्चर कंटेंट को रिजर्व करता है तो आपके अनाज को रिजेक्ट कर दिया जाएगा और आपको वहाँ पर लॉस देखने के लिए मिलेगा। ओके, तो मॉइस्चर कंटेंट इस तरीके से फार्मर्स के लिए एक इशू क्रिएट करता है। आप देख सकते हो कि जो आपका हार्वेस्टिंग होती है, हार्वेस्ट के बाद वीट जो है वो मॉइस्चर को एब्जॉर्ब करता है और जबकि राइस से जो मॉइस्चर है वो लॉस हो जाता है। तो मेजर प्रॉब्लम जो है वो वीट के अंदर है, क्योंकि उसने अगर मॉइस्चर को एब्जॉर्ब कर लिया तो उसके अंदर मॉइस्चर का कंटेंट यहाँ पर बढ़ जाता है। फिर फार्मर्स को उसको यहाँ पर जो है वो सुखाना पड़ता है, उसको ड्राई करना पड़ता है और अगर उसके बाद भी मॉइस्चर कंटेंट चौदह परसेंट से ज़्यादा निकला तो आपका जो वीट है रिजर्व है, उनको यहाँ पर रिजेक्ट कर दिया जाता है। तो ये एक इशू है। सरकार कह रही है कि हम इसको रिड्यूस कर रहे हैं, इसका कारण ये है क्योंकि हमें भी खरीद करके नीचे बांटना है और नीचे बांटते टाइम अच्छी क्वालिटी का फूड ग्रेन नीचे की तरफ जाए, लोगों को पब्लिक डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम के ज़रिए अच्छा फूड मिले, उसका भी हमें ध्यान यहाँ पर रखना पड़ता है, ठीक है। तो ये चीज़ यहाँ पर निकल करके आती है। ये हमारी वीडियो की लास्ट स्लाइड है और इससे ज़्यादा एग्रीकल्चर के करंट अफेयर में कुछ नहीं निकला। एक दो करंट अफेयर्स हो सकता है कि मिस हुए हों, लेकिन उनको मैं अगले महीने में कवर करा दूंगा, यानी कि फरवरी 2022 में कवर करा दूंगा। ये आप लोगों के लिए जनवरी 2022 के 28 जनवरी तक के करंट अफेयर्स आप लोगों के सामने आ चुके हैं, तो इसको देखिए और एग्ज़ाम देने के लिए आप यहाँ पर जा सकते हैं बिल्कुल रेडी होकर के। चलिए वीडियो को एंड करते हैं। PDF मैंने बता दी कहाँ मिलेगी, दोबारा देख सकते हैं अगर आपके पास टाइम है तो। Thanks for watching, take care.